जो नागरिकता संसोधन बिल आया है वो भारत के किसी भी नागरिक के हग अधिकार को छीनने का काम नहीं करेगा और नहीं किसी को दिक्कत लाएगी कुछ लोग हैं जो राजनीती बस लोगों में गलत मैसेज भेज के उनको भड़का रहे हैं उनको गुमराह कर रहे हैं कि भाई तुमको यहां से निकाल दिया जाएगा तुम्हारा अधिकार छीन लिया जाएगा इस तरह की बाते पहला के लोगों में अविश्वास पैदा करके और उन्हें डराने धमकाने का काम कर रहे हैं जो ठीक नहीं है मुझे लगता है जो सच है वो लोगों को जानना चाहिए मैं एक भारत का नागरिक हूँ मैं कोशिश करता हूँ कि मैं जानो समझों कि यह क्या है वैसे हर नागरिक का यह धर्म है करता बेया कि पहले समझो उसको जानो कि यह जो बिल आया है उससे आपका कुछ नुकसान होने वाला है किस तरह को लग रहा है मतलब मौहल बिग बॉस का और सबस्राइब बात है कि आप गए थे और इतना सुकून से वहां पर कैसे रहते थे रहते थे तो कि अगर आप सच में हवे में नहीं है तो आप कहीं भी बहुत आराम से रह सकते हैं तो मुझे लगता बिग बॉस का घर हो या आपका घर हो कहीं पे भी जैसा खिसारी जी भी कहे थे तो मुझे अच्छा लगा उनका जो वह है जैसा उनका नेचर वह रहे हैं उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया कि जिससे वह कुछ और बनने की कोशिश करें तो मुझे लगता है कि वह जो फॉर्मेट है बिग बॉ हम लोग इस तरह के वेक्ति आप कुछ गलत बात कर रहे हैं तो कर लीजिए हमको उसे नहीं लेना देना है हम चूप रहेंगे तो इस तरह के लोगों के लिए वह जो नहीं है वह इस तरह के आप दो आप उसे लड़ो उसे जगड़ो मह जब बिग बॉस में था तो मुझे की अपना कर ढर्याइब तो शीने एक दिन सुबहल होगे मेरा नास्ता बना रही थी और उन्हों ने उसमें बहुत सारा मिर्ची बहुत सारा नमक डालके उसको बहुत खराब कर दिया मुझे क 있지만 डिखा लिया खा लिया खतम टेख रही है कि तो बाद में लोग बोले कि आपका जो नास्ता था बिगाड़ा गया था उसमें इतना मिर्ची नमक आप तो कुछ रियक्टी नहीं कि मेरे घर में अगर ऐसा होता मेरी माँ बहन मेरे लिए नास्ता बनाती थोड़ा नमक जादा हो जाता मिर्ची तो मैं थोड़े उन पर चिल कि आप ने नहीं है कि आप हम घर में चिलाते तो बाहर किसे चिला ओगे हम इसलिए वहां पे उस तरछ से थे खेयर जी यह भी तहीं और जो लोग उस फॉर्मेट में इंटर्टेन करना जानते हैं कि भाई हम क्या है उस्से मतलब नहीं जाने यहां दमाल बहुत मस्ती और सबसे ज्यादा तो मस्ती आमरपाली जी ने किया और मुझे लगता है अर्चना जी से भी ज्यादा यहांसी है बहुत मज़ा है वापर